नमस्ते दादाश्री जी। दादाश्री जी, अ, इस जीवन में जाने अनजाने से हमने कई लोगों को दुख पहुंचाया है, गलतियां की हैं, तो हम इसका पश्चाताप कैसे करें? हम माफ़ी मांगे या क्या करें जिससे हम ये कर्मों से मुक्त हो सके?
कर्मों से मुक्त होने की क्रिया छोड़ दीजिए। जो दिल पे बोझ है उसको हल्का करना है, यह हमें सोचना चाहिए। जो दिल पे बोझ है उस बोझ को हल्का करना है, यह आपकी प्राथमिकता है, यह आपको सबसे पहला करना है। और उसके लिए आपको या तो अपने ईश्वर के सामने जो आपके आराध्य है या गुरु है, जो आपके भीतर ईश्वर है, उनको ये एक्सप्रेस कर सकते हैं कि मेरे भीतर ये बोझ है कि कहीं से मेरे भीतर वो भावना है, अपने आप को दोष देना या गिल्ट, उससे फ्री करना है मुझे, तो मैं आपसे माफ़ी मांग रही हूँ। या तो इसमें और व्यक्ति अगर कोई है इन्वॉल्व, उनसे माफ़ी मांगना, क्योंकि ये आपकी खुद की आध्यात्मिक यात्रा का सवाल है। आपको आगे बढ़ना है। याद रखिए, आपको आगे बढ़ना है। ईश्वर आपको खींचने की कोशिश कर सकता है अपने पास, पर आपके अंदर अगर वो दोष, गिल्ट है तो आप खींचे नहीं जाओगे, क्योंकि वो बोझ बहुत ज़्यादा है। जोर से खींचेंगे तो तकलीफ होगी। तो उस बोझ को हल्का करना आपका कर्तव्य है कि मुझे इसमें से निकलना है, इस भाव से मुझे निकलना है और मुझे आगे जाना है, वहां तक पहुंचना है। तो वहां जाने के लिए मुझे इसको छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि लक्ष्य वहां पर है। आपको उधर देखना है, मुझे वहां जाना है। इसलिए आज मैं इस भावना का, इस अवस्था का त्याग करती हूँ, माफी मांगकर, क्षमा मांगकर, कि जहां पर भी मुझसे अनजाने में गलतियां सभी करते हैं, पूरे पूर्ण, पूरे विश्व में जहां पर जितने भी हैं सभी ने गलतियां की हैं। कोई बोलता है, कोई नहीं बोलता है, इतना ही फर्क है। तो आपके भीतर जो चल रहा है वो आप कम से कम अपने ईश्वर को व्यक्त करें, उन्हें ये बताएं और मुक्त हो जाए कि जो हुआ मुझसे हो गया। और अगर उसके बाद भी नहीं गया, माफी मांगने के बाद भी अगर ऐसे होता है कि वो भावना नहीं जा रही है कि हमसे गलत हो गया है, हम स्वीकारते हैं हमसे गलत हो गया है, पर हम पूर्णतः माफी नहीं मांग रहे हैं, तो ये आपको स्वीकार करना होगा इसके बाद नेक्स्ट लेवल पे कि मैं आज इसके बाद जिंदगी में इसी भावना के साथ रहूंगी।
इसी दुख के साथ रहूंगी, इसी गिल्ट के साथ रहूंगी। तो आप उसको ऐसे ही स्वीकार करें। मतलब एक हाथ में कहीं पर कुछ चुभ गया है, कुछ कांटा लग गया है, उस कांटे के साथ ही आपको चलना होगा। तो ऐसे आप चलो फिर कि अगर भावना नहीं जा रही है तो नहीं जा रही है, मैं तकलीफ में हूं, तकलीफ के साथ आगे बढ़ूंगी, पर मैं आगे बढ़ूंगी। आप बीच में मत अटकिए, या तो माफी मांग के मुक्त हो जाइए, नहीं तो उस पेन के साथ रहिए, पर आगे चलते रहो। और कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप दुख के साथ भी चल रहे हो, गलतियां की हैं, आप चलते रहो, चलते रहो, चलते रहो। सही समय पे उसे अपने आप ही निकाला जाएगा। पर कुछ भी हो जाए जीवन में, आपको रुकना नहीं है, बढ़ते रहना है।